Good evening traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Vivek Mishra trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर चर्चा करने वाले हैं वो Coal India Limited है। ठीक है, आपको पता ही है ये सबसे जाना माना और सबसे मजबूत शेयर है अपने टाइम का, एक टाइम पे रहा भी है, काफ़ी अच्छा स्ट्रांग वैल्यू भी प्रेजेंट की है इसने। तो क्या इस पे अब मूवमेंट आने वाली है अच्छी खासी, हम इस पे पूरा विस्तार से चर्चा करेंगे, इसका चार्ट प्रोफाइल सब कुछ, फाइनेंशियल कंडीशन सब एनालाइज करेंगे। तो देखिए मेरे चैनल पे जो नए हैं चैनल SCBRIBE कर लें। चैनल SCBRIBE करने के बाद नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले अपडेट आपसे मिस ना हो। मेरे चैनल पे गिव अवे भी चल रहा है, तो आप, मैं आई बटन में उसका लिंक मेंशन कर दूंगा, आप जाके पार्टिसिपेट करिए, ठीक है, ताकि आप में से एक व्यूअर को वो गिफ्ट मिल सके। ठीक है, चलिए आज के शेयर के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो आज का जो शेयर है वो Coal India है। ठीक है, देखिए अभी करंट प्राइस जो चल रहा है एक सौ चौदह रुपये सत्तर पैसे पे चल रहा है। ठीक है, और अपकमिंग हियरिंग नवंबर सोलह को आने वाली है, मतलब दिवाली के तीन दिन बाद। ई एस पी जो है इनका वो तेईस रुपये है और मार्केट कैपिटल चार सेवन हंड्रेड फोर बिलियन की है। ठीक है, डिविडेंड इनका अब दस परसेंट से ऊपर है, पीई जो है वो फाइव है। ठीक है, आइए जान लेते हैं इसकी फाइनेंशियल कंडीशन। तो वैल्यूएशन में देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन 692 बिलियन का शो कर रहा है यहाँ पे। ठीक है, ये करंटली का नहीं दिखा रहा है, थोड़ा एक दो दिन पीछे का है इसका। ठीक है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो है देखिए two hundred, uh, two lakh seventy two thousand, ठीक है, employees. Number of share holders भी इनके बढ़ चुके हैं, सात लाख साठ हजार हो चुके हैं। ठीक है, देखिए 52 वीक हाई जो है वो दो सौ सत्रह रुपए का है, 52 वीक जो है एक सौ नौ रुपए का है। ठीक है, बैलेंस शीट वाइज ठीक है। टोटल एसेट देखिए पंद्रह सौ बिलियन की है इसकी। आइए इसके प्रोफाइल चेक कर लेते हैं। तो सेक्टर एनर्जी मिनरल से बिलोंग करता है और इंडस्ट्री कोल की है। Coal India Limited देखिए एक होल्डिंग कंपनी है जो इंगेज करती है और प्रोडक्शन और सेल करती है कोयले का। ठीक है, और इनके बहुत सारे और भी चीज़ें हैं, सर्विस प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं, जैसे कोकी कोयल हो गया, ठीक है, सेमी कोकी कोयल हो गया, नॉन कोकी कोयल हो गया, वास्ट और बेनिफिशिएट कोल हो गया। ठीक है, और ये सब इसी तरीके से जैसे तार हो गया जो रोड बनाने के काम आता है, हैवी ऑयल हो गया, लाइट ऑयल हो गया, सॉफ्ट पिंच हो गया, ये सब प्रोवाइड करती है कंपनी। कंपनी जो फाउंड की गई थी वो जून चौदह नाइनटीन सेवेंटी थ्री में फाउंड की गई थी, हेडक्वार्टर अपने Kolkata में है। आइए इसका जरा हम लोग टेक्निकल एनालिसिस करते हैं जिससे उसको बारे में हम विस्तार से जान लें। तो देखिए जो भी हम लोग टेक्निकल एनालिसिस करते हैं Coal India Limited के ऊपर, एक बहुत पॉपुलर बेस टेक्निकल इंडिकेटर है जिसमें हम मूविंग एवरेज, ऑस्किलेटर और पिवटल्स से क्विक रिजल्ट अवेलेबल कराते हैं ट्रेडर्स को, वीकली, मंथली और डे वाइज, ठीक है दोस्तों। तो देखिए Coal India में जो लोग अभी जो इन्वेस्टमेंट का है कि लाइफ टाइम लो का इंडिकेटर शो कर रहा है, मतलब ब-, बहुत वेरिस मूवमेंट दिखा रहा है, ठीक है। एक सौ नौ रुपये पे अगर ये लो जाता है तो ये अपने पुराने, अ, ब्रेकआउट पे भी आ सकता है, एक सौ तीन और नाइन्टी टू, ठीक है। अगर चार्ट में और अच्छी मूवमेंट आई जिस तरीके से अभी शो कर रहा है, अगर डाउन नहीं जाता है ये, जैसे कि देखिए एक NEWS निकल के आई थी कि Coal India ने लॉन्च किया है अपनी performance reward scheme for employees, तो वो अपने एम्प्लॉयज़ को देने वाला है जो, जो वर्क फोर्स में थे nineteen to nineteen, two thousand nineteen से टू थाउजेंड ट्वेंटी के बीच में, तो अक्टूबर मतलब ट्वेंटी टू आज ही ये पेड हो जाएगा इन सभी को अड़सठ हज़ार पाँच सौ, अ, रुपये का, ठीक है। ये रिवॉर्ड है पर एम्प्लॉयज़ परफॉर्मेंस वाइज मिलेगा उनको, ठीक है। तो two hundred, two lakh sixty two thousand employees को ये ओवर स्टेट में जितने भी सब्सिडीज़ हैं, एट जैसे एन टी पी सी हो गया, इन सभी में ये लोग प्रोवाइड करने वाले हैं कंपनी पेरोल, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटी वाला। तो उसकी वजह से काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है, ठीक है। अगर ये अपने एक सौ बीस रुपये से ऊपर जाता है तब तो बहुत अच्छी मूवमेंट आने वाली है, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। वरना आइए देखिए एक बार चार्ट देख के इसका समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए डाउन ट्रेंड तो बन रहा है, बट अगर इसने अभी जैसे जिस प्राइस पे चल रहा है ये, जैसे कि देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि एक सौ चौदह रुपये सत्तर पैसे पे चल रहा है ये, ठीक है। अगर उससे अब ये जाके एक सौ बीस को ब्रेक कर देता है, ठीक है, तब इसमें अपवर्ड मूवमेंट आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, क्योंकि देखिए चार्ट में पूरा एकदम बता रखा है कि वॉल्यूम एक्सप्रेशन जो है इसका वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, ठीक है, काफ़ी वॉल्यूम बढ़ा है। तो अगर ये बेयरिश, अ, मूवमेंट को अगर इसको ब्लॉक करना है तो इसको ब्रेक करना पड़ेगा एक सौ बीस वाला ट्रा-, अ, रुपीस को, ठीक है। अगर उसको ब्रेक करता है तो फिर ये अपनी ग्रोथ अपवर्ड मूवमेंट शुरू कर देगा, वरना अभी इसका डाउन ट्रेंड ही चलेगा, ठीक है। देखिए टेक्निकली कॉल जो निकल के आ रही है वो भी सेल की है। तो ये था मेरे तरफ से आपके लिए Coal India पे एक बेस्ट परफॉर्मेंस वाइज NEWS, ठीक है। Thanks guys for watching my YouTube channel. अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा।